आज हम फोल क्लास बैड काउंट डाउं का हम करेंगे एक्सराइज 3C उसके यह वाले क्वेस्टन्स हैं क्वेस्टन नंबर 7 सब्ट्रेक्टा फॉलिंग मिक्स फ्रेक्शन इसका क्वेस्टन नंबर करेंगे आई जो यह हमने इदर राइट कर दिया सबसे पहले कंपाउंट फ्रेक्शन को हम लोग फ्रेक्शन में लेकर आएंगे वेस्टन को एक बार अगें राइट करते हैं ताकि हमारा स्टूशन स्टार्ट होजे राइट करने के बाद अब हम कंपाउंट फ्रेक्शन को नॉर्मल फ्रेक्शन में चेंज करेंगे 10 5 जा 50 और 59 प्लस किये 59 जो गया 59 बाइ 10 माइनस 10 बाइ 10 और 7 17 बाइ 10 स्टुडेंट्स जब भी हम इस तरह प्वेस्टन सोल करते हैं उसमें उसमें इक्वालिटी का साइन डालना नहीं भूलते हैं इक्वालिटी का साइन आपने हर स्टेटमेंट में साथ साथ एड़ करना हैं 59 बाइ 10 के साथ इक्वालिटी का साइन आएगा अब हम नीचे देखेंगे हमारा डिनोमिनेटर सेम है हम उसको वन टाइम टैन लिखेंगे और उपर उसी दरा स्टेटमेंट आजएगी 59 माइनस 17 59 में से हमने 17 माइनस किये आंसर आजएगा 9 में से 7 गे 2 5 में से वन गे 4 या गा 42 बाइ 10 विद इक्वालिटी का साइन क्योंकि क्वेस्टन हमारा कंपाउंट फ्रेक्शन में है हम अपना आंसर भी कंपाउंट फ्रेक्शन में देंगे इसलिए हम इसको डिवियन करेंगे 42 आएगा अंदर 10 आजएगा बाहिर 10 फोर्जा 40 42 में से 40 गे तो अब इसका अगर हम बनाएं आंसर तो किस तरह बनेगा सर्कल फोर्म में फोर इंटो टू बाइ 10 इसलूशन तो हम ना लाइट सुर्गे क्लास फोर काना काउंट डाउं काना एक्सराइज 3C काना कोशन नमबर 7 काना के कर रहे हैं तो यह रिक हैं हमने कोश्टन लिख दिया है तो ना हम दो बारा ही दोफा कोश्टन लिखेंगे यह तो यहां हम हर लाइन के सार्ट ने एकल का सांग दाने लिए तो हमने इकल का सांग मीचे भी दाला तो 5 3 15 15 16 17 18 इसे आगए 5 माइनेस 5 फाइप फाइप और यह तूसमें 2 प्लस की है 6 7 तो 7 आगया तो नीचे 5 ठीक है आगे फिसे तो नाइन गाना और लिखावाए 18 माइनस 7 नीचे टू टैम 5 लिखेंगे नहीं हम वन टैम पाइप 5 लिखेंगे उसके बाद 18 में से 7 की 7 चलो हम इसके बाद एक रफक बाद पाद नहीं हुआ के में समने 7 माइनस दोंने आगे से मन ए सबस्ते हो समय देगे अश्या तो रह गिए फ्लावन चैनलावन ट्रीज़ावन सबाटी समय यह एघ्ट में से समय कि इस में अगिषान आगया उपर से वी वन आ गया तो और रह गया 11 उके लावन आंसर तो इस में सा में पिशेट वाइट करेंगे यह 11 अंदर 5 5 5 2 10 आगे 1 2 1 और 5 आँचर आगे 2 1 5 थैंक फो वाचिंग अगर कोई या अगर